नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। साथियों, PM modi रूस के दौरे पर हैं, रूस पहुंच चुके हैं क्योंकि रूस में brics summit होने जा रही है। brics summit इस बार की बहुत ज्यादा अहम है। क्यों अहम है आज की वीडियो में आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ब्रिक्स सम्मेलन होता क्या है, इसके क्या-क्या मायने हैं होने के, इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। अमेरिका, कनाडा और यूरोपीय देश क्यों पीछे पड़े हुए हैं brics को मजबूत ना होने देने के लिए, इसको आज की वीडियो में आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। साथ ही साथ में इस बार का भारत के लिए भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ब्रिक्स सम्मेलन। क्यों महत्वपूर्ण है आपको सब कुछ मैं बताऊंगा डिटेल से, लेकिन एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से जानते हैं। ब्रिक्स सम्मेलन की लाइव अपडेट्स जो हैं ये हैं कि अभी के लिए PM modi पहुंच चुके हैं। 22 से 24 अक्टूबर तक रूस के कजान शहर में इस बार हो रहा है ब्रिक्स सम्मेलन। कजान शहर russia का ही एक शहर है और वहां पर यह सम्मेलन 3 दिनों तक चलेगा। हालांकि PM modi 22 और 23 अक्टूबर को ही रहेंगे, 23 अक्टूबर को वहां से चले आएंगे। फिर कजान डिक्लेरेशन जो आएगा, जहां पर भी समिट होती है तो उसके बाद जो कंक्लूजन निकलता है उस समिट में जो भी चीजें, अ, डिसाइड होती हैं, जो भी डील होती है, उस सब के लिए एक डिक्लेरेशन लास्ट में रिलीज किया जाता है। तो उसको उस शहर के नाम से ही, अ, ना जाना जाता है। जैसे कि जी ट्वेंटी हम लोगों ने नई दिल्ली में आयोजित किया था तो दिल्ली डिक्लेरेशन आया, न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन जिसे कहा गया। ऐसे ही कोई समिट कहीं पर आयोजित होगी किसी शहर में तो जब आयोजित हो जाएगा तो उसके लिए जो लास्ट में जो लिस्ट निकलेगी, क्या-क्या इसमें समझौते हुए, क्या-क्या बातें चीतें, बातचीत हुई, तो उसे डिक्लेरेशन उसी सिटी के नाम पे कहा जाएगा। तो यहाँ कौन सा डिक्लेरेशन आएगा? कजान डिक्लेरेशन। तो कजान डिक्लेरेशन आएगा जब जिस दिन, उस दिन जयशंकर साहब रहेंगे, भारत को रिप्रेजेंट कर रहेंगे। 23 और 24 को, 23 को PM modi वहां से चले आएंगे। मॉस्को आपको दिख जाएगा यहाँ पर और जस्ट उसके कुछ दूरी पर कजान शहर दिखेगा जहां पर इस बार आयोजित हो रहा है। brics है क्या, इसको पहले समझ लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ तस्वीरें देख लो पहले। PM modi जब लैंड किए तो वहां पर स्वागत वगैरह किया गया और इंडियंस ने उनको लड्डू वगैरह खिला करके अच्छे से तरीके से मतलब स्वागत किया। आ, श्री कृष्ण भगवान का वहां भजन कीर्तन हो करके इनका स्वागत किया गया बहुत ही भव्य तरीके से और बहुत अच्छा लगा, काफी गौरव वाला पल था। फिलहाल PM modi वहां पर जब पहुंचे तो उसके बाद से अब यहाँ पर समिट स्टार्ट होगी। खैर मुद्दे पर आते हैं, brics है क्या? brics साथियों आज के टाइम पर एक 9 देशों का संगठन हो चुका है, 10 देशों का हो जाता, लेकिन सऊदी अरब ने अभी कहा है कि अभी हम विचार कर रहे हैं, अभी ऑफिशियली वो एंट्री नहीं किया है। आज के टाइम पर brics में 9 देश शामिल हैं और इन्हीं 9 देशों के बीच में ये संगठन, इसकी मीटिंग वगैरह होती है। और 9 देश में पहले तो 5 ही थे, अभी 4 रिसेंट ही जुड़े हुए हैं। तो वो जो brics नाम पड़ा है ना, वो उन्हीं 4 देशों के नाम पर, 5 देशों के नाम पर पड़ा है। brics में जो बी है, बी का मतलब ब्राजील होता है, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. इसकी शुरुआत दोस्तों या कहें स्थापना 2006 को हुई थी, लेकिन 2006 को स्थापना के बाद 2009 में जाकर के पहली मीटिंग हुई। पहली मीटिंग की होस्टिंग भी russia ने ही किया था।
जब पहली मीटिंग हुई तब तक 2009 तक केवल इसमें चार देश हुआ करते थे, शुरू के चार, ब्राजील, रसिया, india और चाइना। साउथ अफ्रीका 2010 में जुड़ा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। दक्षिण अफ्रीका 2010 में bric में शामिल हुआ और तब ये bric ब्रिक्स कहलाया, है ना। तो 2010 के बाद से फिर ये चलता आ रहा था। लास्ट एक्सपेंशन अभी इस बार होना शुरू हुआ। इस बार इसमें चार देश जुड़े हैं, कौन-कौन से? इजिप्ट, इथियोपिया, ईरान और यूनाइटेड अरब अमीरात। एक और देश सऊदी अरब जो है वो भी जुड़ने ही वाला है, लेकिन अभी उसने ऑफिशियल तरीके से अपनी घोषणा नहीं की है। उसने कहा है अभी हम विचार कर रहे हैं। तो हालांकि उसको ऑब्जर्वर के रूप में यहाँ गेस्ट के रूप में इनवाइट किया गया है इस बार भी। अब 2006 से लेकर अभी तक जो मेन मेन इंपॉर्टेंट मीटिंग रही उनको हम लोग देखते हैं। ब्राजील, रूस, भारत और चीन के विदेश मंत्री यूएन मीटिंग के दौरान मिले 2006 में और उसके बाद इसकी स्थापना की बातचीत चली। 2009 में जाकर पहला शिखर सम्मेलन हुआ, तब ये bric के नाम से था। 2010 में ब्रिक्स हुआ। 2023 में छह देशों ने इसमें अप्लाई मारा। छह देशों में अर्जेंटीना भी था और सऊदी अरब भी था, लेकिन सऊदी अरब और अर्जेंटीना जो है ये अभी तक जुड़े नहीं। अर्जेंटीना तो पहले ही बाहर हो गया, इसने कहा यहाँ पर क्योंकि सत्ता बदल गई, जो पुराने राष्ट्रपति थे उन्होंने अपना मतलब इंटरेस्ट दिखाया था जुड़ने के लिए, लेकिन जब वहां सत्ता बदल गई तो फिर नए राष्ट्रपति आए, वो उनकी नीति अलग थी, वो कहे कि नहीं हम शामिल नहीं होंगे, है ना। और अमेरिका भी चाहता है कि और एक्सपेंशन ना हो इसका। उसके बाद सऊदी अरब बचा था। सऊदी अरब भी आज के टाइम पर अमेरिका का ही कहना मानता हुआ चलता है, तो ये भी अभी फिलहाल विचार कर रहे हैं, विचार कर रहे हैं करके टालता जा रहा है। तो इस बार जो है नहीं शामिल हो पाया वो भी। 2024 में यूएई, मिस्र, इथियोपिया, ईरान ने सदस्यता ले ली है, सऊदी अरब विचार कर रहा है। अभी तक कहां कहां पर कौन कौन सी मीटिंग हुई है ये आप देख लो। इसमें आपको सिर्फ शुरुआत के और लास्ट के दो तीन याद रखने हैं, बस पूरा नहीं याद रखना है। 2009 में रूस में हुई पहली वाली मीटिंग, और उसके बाद देखिए 2022 में चीन में हुई, 21 में भारत ने मेजबानी की थी, ये पूछा जा सकता है आपसे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुए, ऑब्वियस सी बात है क्योंकि कोविड, कोविड चल रहा था तो कोविड की वजह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की वजह से ही सारी चल रही थी वार्तालाप और मीटिंग्स। चीन में 2022 में हुई, तब भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई थी। 2023 में साउथ अफ्रीका में हुआ था, जोहान्सबर्ग में। 2024 में रूस के कजान शहर में हो रहा है यह सम्मेलन। अब आते हैं इस बात पर कि ये समिट इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इतना अहम क्यों है। तो देखिए, एक तो ये जो समिट है ना, brics summit, ये एशिया के तीन महाशक्तियों को जोड़ता है, रूस, चाइना और india. आप अगर वर्ल्ड इकोनॉमी में देखोगे तो चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है अमेरिका के बाद। india दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने जा रही है, 2027-28 तक बन जाएगी। अभी के टाइम पर हम लोग पांचवें पर हैं, लेकिन बहुत जल्द हम लोग जर्मनी और जापान को क्रॉस करेंगे। तो दुनिया की टॉप फाइव में से दो बड़ी इकोनॉमी है इसमें। इसके अलावा दुनिया की दो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाली यहाँ कंट्री है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र वाला देश भारत है इसमें। तो ये इतना बड़ा, और एक रूस अपने आप में महाशक्ति है, रूस और अमेरिका की ठनी ही चली आ रही थी। हालांकि रूस इस टाइम पर थोड़ा कमजोर हुआ है, लेकिन ये तीन महाशक्तियां इस समिट में है, इस संगठन में है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन दिक्कत ये थी कि इस तीन महाशक्तियों में ना दो देश ऐसे थे जो आपस में जिनकी बन नहीं रही थी पिछले कुछ वर्षों के टेंशन की वजह से, और वो टेंशन अभी कल समाप्त हो गया। कल अपने विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब ने कहा कि चाइना से वार्तालाप लंबी चली अच्छी खासी, और उसके बाद ये डिसीजन आया हुआ है कि भारत और चीन के बीच में बॉर्डर्स को लेकर के एक नया समझौता हुआ है, और अब जो गलवान घाटी इंसिडेंट हुआ था वैसी घटनाएं अब नहीं होंगी, और दोनों देशों की सेनाओं में पेट्रोलिंग को लेकर के ये डीलिंग हुई है कि किस प्रकार से पेट्रोलिंग करेंगे बॉर्डर्स पर और पीछे भी जाएंगे। तो ये डील रसिया के समिट के जस्ट पहले हुई। इसको कराने के पीछे रूस का हाथ था। क्यों? क्योंकि रूस ये चाहता है कि ये लोग हमारे गुट में रहें, मतलब कि अपना एशिया जो है वो एशिया वाले ही गुट में रहे। अमेरिका ये नहीं चाहता था। अमेरिका चाह रहा था कि india और चाइना की चलती रहे, जिससे ये लोग प्रो रसिया ना हो पाए, क्योंकि अमेरिका रूस को अलग थलग करना चाहता है। लेकिन जब रूस ने ये समझौता करा दिया कि भाई देखो अब सम्मेलन होने वाला है, PM modi आएंगे, शी जिनपिंग भी आएंगे, दोनों मिलेंगे, मुलाकात करेंगे, लेकिन अगर ये समझौता सही हो जाएगा तब मुलाकात करेगा india. ये india ने रुख अपना साफ कर दिया था। india ने चाहे पाकिस्तान के लिए हो चाहे चाइना के लिए हो, दोनों के लिए अपना बिल्कुल अच्छे से रुख साफ किया था, रवैया साफ किया है कि पाकिस्तान से हम तभी बढ़िया से वार्तालाप और वो सब करेंगे, डीलिंग वगैरह करेंगे, व्यापार करेंगे, जब वो अपने देश में आतंकवाद खत्म कर दे या आतंकवाद को बढ़ावा देना बंद कर दे और पीओके वगैरह दे दे आराम से। चाइना को लेकर के चाइना अपनी विस्तारवादी नीति छोड़ दे, बॉर्डर एरिया पर जो भी सही तरीके का समझौता है वो कर दे, तो उसके बाद चाइना से भी हम लोग अच्छे से बायलैटरल टॉक वगैरह करा करेंगे। तो पाकिस्तान वाला तो अभी लंबा लड़ाई है, लेकिन चीन और भारत के बीच में अभी यहाँ पर दोस्ती करा दी है किसने? Putin साहब ने। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि इन्होंने दोस्ती कराई है? कारण यह है कि दोनों में अभी पिछले दो साल से कोई भी टाक नहीं हुई है और इस बार पहली बार यहाँ पर टाक होने जा रही है। बातचीत पहली बार होगी शी जिनपिंग की और PM modi की। 2022 में लास्ट बार हुआ था, जी ट्वेंटी में जब मिले थे ये लोग, बाली में, इंडोनेशिया में जब हुआ था तब, ठीक है। तो इस बार अब यहाँ पर मिलने से पहले यहाँ पर एक बॉर्डर एरिया वाला जो इशू था उसको समझा दिया गया है कि भाई ये देखो ये पुराने तरीके से आ जाओ, जैसे 2020 के पहले रहते थे ना, पेट्रोलिंग का जो नियम था उस वाली स्थिति में आ जाओ। बहुत लंबा उन्नीस सौ उनसठ वाला नहीं, लेकिन 2020 से पहले वाला सिचुएशन तो आ ही सकता है। तो ये करा दिया गया। अब ये करा दिया गया तो आराम से अब दोनों लोग मिल सकते हैं, हाँ चलो ठीक है। अब इसको देख करके सबसे ज्यादा तकलीफ हो रही है कनाडा और अमेरिका की। पिछले दिनों में आपने देखा कि क्या कुछ नहीं कर दिया इन लोगों ने। अमेरिका की सीआईए, कनाडा, उसके बाद फाइव आईज, खूब लगातार निज्जर को लेकर के, रॉ को लेकर के बहुत सारे एलिगेशन लगा रहे थे, राजदूत तक को निकाल दिए, कनाडा और india के राजनयिक संबंध भी बिल्कुल खत्म हो गए। तो बहुत सारी चीजें हुई। अमेरिका ने बहुत सारे एलिगेशन लगाए, विकास यादव, उसके बाद फिर निखिल गुप्ता, पता नहीं क्या क्या ये लोग इवेंट की, आ, हम ये प्रूफ दे रहे हैं, वो दे रहे हैं, बहुत सारी चीजें कर रहे हैं। और ये सब के पीछे कारण यही था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये लोग तीनों लोग मिल रहे हैं तो कुछ ऐसा डील कर लें, कुछ ऐसे चीजें बातें कर लें वहां पर जो इनके खिलाफ हो जाए या कहें कि रसिया, india, china को कुछ एक नया आयाम दे दे, कुछ नई चीजें ना निकाल दें। कुछ नई चीजें मतलब कि जैसे brics करेंसी जारी कर सकते हैं लोग। अगर brics करेंसी जारी हो गई तो उसकी सबसे ज्यादा डर, सबसे ज्यादा तकलीफ होगी अमेरिका को। क्यों? क्योंकि जो डॉलर में ट्रेड होता है बाकी देशों के बीच में, भाई दुनिया में कोई भी व्यापार करता है डॉलर में करता है तो इनके पास आराम से इनकी मुद्रा मजबूत ही रहती है। लेकिन brics की करेंसी अगर मान लो आ गई कोई तो डॉलर पर उतना डिपेंडेंसी नहीं रहेगी, तो फिर ये डॉलर की धौंस नहीं दिखा पाएंगे, स्विफ्ट सैंक्शन नहीं लगा पाएंगे, बार बार स्विफ्ट सैंक्शन की धमकी देते हैं। रसिया पर आपने देखा पिछले दिनों में जब रसिया यूक्रेन वार चल रही थी, तमाम प्रकार के सैंक्शंस ये लगवाए, ट्रेड खत्म करवाए, वहां पर अपनी अपनी जो कंपनियां था थी इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक सबको बुला लिए वहां पर। लेकिन और डॉलर पर भी स्विफ्ट सैंक्शन लगवा दिए, वो डॉलर में कहीं ट्रेड नहीं कर पा रहा था। यहाँ तक कि रसिया के जितने भी इनके पास रिजर्व रखे थे उसको भी इन्होंने फ्रीज कर दिया। तो बहुत सारी चीजें की है, लेकिन फिर भी रूस आज के टाइम पर खड़ा है। india ने साथ दिया, चाइना ने साथ दिया और उसी का नतीजा है कि आज देखो रूस, चीन और india के बीच में यहाँ पर सहमति बन रही है। चीन और india के बीच में जो विवाद था जो बहुत बड़ा हो सकता था, मतलब आप सोचो गलवान घाटी का जो इंसिडेंट हुआ था ना, उसमें 20 अपनी तरफ की सेना के जवान शहीद हुए थे, 60 उनकी तरफ से हुए थे। 80 जवानों का, वो भी सेना के जवान अगर शहीद हो रहे हैं तो एक बहुत बड़ी बात होती है और इसको मुद्दा उठा करके बहुत बड़ा युद्ध भी हो सकता था। लेकिन दोनों देशों ने संयम बरते रखा, क्योंकि दोनों देशों के बीच में ट्रेड भी काफी अच्छा खासा होता है और आज के टाइम पर भारत का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर भी चाइना है। तो संयम बना करके रखा और 4 साल बाद स्थिति ऐसी आई कि अब दोनों देश के बीच में लगभग लगभग सब सुलह सपाटा हो गया। खैर चाइना पर ज्यादा भरोसा भी करने लायक नहीं है फिलहाल। तो अब दूसरा दूसरा कारण क्या है, क्यों ज्यादा तकलीफ हो रही है अमेरिका को? दूसरा कारण यह है कि कहीं G7 का Counter ना बन जाए brics. क्यों? क्योंकि G7 कंट्रीज जो हैं, जो ग्रुप ऑफ 7 कंट्रीज हैं, ये जब बनी थी ना तब इस बात को लेकर बनी थी कि ये देखो ये दुनिया के जो 7 महान जो देश हैं, जो इकोनॉमी अच्छी है जिनकी, जो विकसित हुए हुए हैं, इनका एक ग्रुप बन रहा है, ग्रुप ऑफ 7। लेकिन आज के टाइम पर आप लिस्ट खंगाल कर देखोगे ना तो ये ग्रुप ऑफ 7 में ना इनको कईयों को तो भारत और चाइना पीछे कर चुका है, ठीक है। तो कईयों को भारत और चाइना जब पीछे कर चुका है तो फिर अब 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 ऐसा स्थिति आता है कि G7 की जब मीटिंग होती है तो भारत को बुलाया जाता है, ठीक है ना, भारत को गेस्ट के रूप में। अभी इटली में जॉर्जिया मेलोनी, खैर वो तो रिश्तेदार हैं, तो वो बुलाई हुई थी भारत को। अब की बार कनाडा में होने वाला है, लेकिन कनाडा में देखना होगा कि india जाता है कि नहीं, क्योंकि राजनयिक संबंध वगैरह तो सब खत्म हो गए हैं, तो उम्मीद तो नहीं लग रही है कि वहां पर जाएंगे। हाँ, अगर सरकार वहां बदल जाती है, जस्टिन ट्रूडो की जगह कोई और आ जाता है, क्योंकि भारत बार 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 ये कह भी रहा है डायरेक्टली खुलेआम कि ये सब रिलेशन खत्म करने में जो कोई एक व्यक्ति जिम्मेदार है तो वो है जस्टिन ट्रूडो। मतलब देश को लेकर के बहुत ज्यादा चीजें नहीं कही जा रही हैं, एक व्यक्ति को लेकर कही जा रही हैं, तो इसका साफ नतीजा यह निकलता है अगर सरकार के लिए तो हम अपने रिलेशन फिर से सुधार करने की उम्मीद है कनाडा से। और भाई सुधार करना भी होगा, अपने लाखों स्टूडेंट वहां पर पढ़ते हैं।
तो G7 का Counter ना बन जाए brics, इसको लेकर के यहाँ पर डर रहा है अमेरिका। दूसरा चीज कि देखो अब अगर मान लो ये brics summit में अब एक्सपेंशन भी हो गया है, इसमें चार और देश जुड़ गए हैं, सऊदी अरब भी बहुत ज्यादा है, बेटिंग है, मतलब ये भी जुड़ ही जा सकता है। तो अगर ये जुड़ जाएगा तो देखो आप एशिया के इतने सारे देश जुड़ जा रहे हैं, इधर इधर दक्षिण अमेरिका के ब्राजील भी जुड़ा हुआ है, अर्जेंटीना हालांकि गवर्नमेंट बदल गई वहां पर इसलिए नहीं जुड़ पाया, नहीं तो अर्जेंटीना यहाँ का आ जाता है ये भी। तो यहाँ पर अपना कब्जा हो गया। इधर वाला यहाँ पर रूस, इस वाले मतलब कि एशिया वाले देश में देखो बड़े बड़े जो जितने देश हैं, रूस, चाइना और india, ये शामिल हो गए, तीन महाशक्तियां। इसके बाद यहाँ पर ईरान भी शामिल हो गया है, इसके बाद सऊदी अरब तो आने ही वाला है, यूएई आ गया है, है ना। जो जो अमीर देश हैं, जो जो बढ़िया इकोनॉमी में अच्छा कर रहे हैं वो जुड़ रहे हैं। इजिप्ट आ गया है, ठीक है, इथियोपिया आ गया है, अफ्रीका का एक देश आ गया है। अभी हम लोगों ने अफ्रीकन यूनियन नाम का एक एक संगठन है, अफ्रीकन यूनियन, इसको हमने हम लोगों ने जब जी ट्वेंटी होस्ट किया था 2023 में दिल्ली में, तब इसको शामिल कराया था। यानी अब G twenty G twenty one हो गया है। तो अफ्रीकन यूनियन को यूनियन को शामिल कर लिए, मतलब अफ्रीका भी खुश, एशिया में इतने सारे देश हैं ही तो एशिया भी खुश, और यहाँ दक्षिण अमेरिका में ब्राजील को ले ही हैं, ब्राजील तो मतलब फाउंडिंग मेंबर्स में था। तो अब ये इतने सारे देशों को खुश कर लिए तो मतलब यूरोप अलग थलग हो गया, अमेरिका, कनाडा ये सब अलग थलग हो गया। तो भाई इनको तकलीफ तो होगी ही, क्योंकि इन लोगों ने अपना एक ग्रुप बनाया हुआ था और इधर जापान भी इनके वाले में शामिल है जी सेवन में, तो इन लोगों ने अपना बनाया था, इधर हम लोगों ने अपना बना लिया brics वाला, है ना। तो अब इस वजह से इसका Counter माना जा रहा है और तकलीफ इसी बात की हो रही है कि भाई सबसे बड़ी बड़ी इकोनॉमी जो है वो इसमें चली जाती है, जा रही हैं, यूएई हो, इसके बाद फिर india हो, चाइना हो, russia भी है, ठीक है ना, पावरफुल है, वेपन वगैरह देता ही रहता है। ये ज्यादा पावरफुल हो जाएगा, जी सेवन की महत्वता कम होती चली जाएगी और अब एक्सपेंशन भी हो गया। इस बात को लेकर के अमेरिका को भी डर था, इसी वजह से अमेरिका लगातार भारत पर एलिगेशन पर एलिगेशन लगा करके दबाव बनाने की कोशिश करता जा रहा था। खैर अब वो दिन चले गए जब दो ही महाशक्तियां हुआ करती थी पूरी दुनिया में, या तो यूएस या तो russia। मतलब ये दोनों अपने आप को ऐसा वो करते थे कि या तो हमारी तरफ आ जाओ या तो रूस की तरफ चले जाओ। लेकिन अब दो ध्रुवी नहीं है दुनिया, अब कई सारे सबके अपने अपने वो हैं। अब आप इतना ही सोच लो कि भारत को देख देख कर, जैसे होता नहीं खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, भारत की नीतियों को देख करके भारत ने जिस प्रकार से अपना स्टैंड रखा कि हम ना अमेरिका की तरफ रहेंगे ना russia की तरफ रहेंगे, हम अपने तरफ रहेंगे, अपना हित देखेंगे। इसको देख देख करके आज मालदीव हो, पाकिस्तान, पाकिस्तान तो खैर आर्मी का ही चलता है, लेकिन इमरान खान ने थोड़ा प्रयास किया था, चाहे ये हो, इसके बाद भी बहुत सारे देश ऐसे हो, सब लोग ऐसा करना शुरू कर रहे हैं धीरे धीरे। मतलब जहां हिम्मत ही नहीं पड़ती थी वहां भारत को देखकर थोड़ा हिम्मत तो दिखाना शुरू किए हैं कि चलो एटलीस्ट हमारा भी कोई ऐसा पक्ष होगा, हम भी इन दोनों की तरफ ऐसा ध्रुवीकरण नहीं रहेंगे। और ये एक बड़ी अच्छी बात है, एक हेल्दी बात है, एक डेमोक्रेटिक बात है। तो अब केवल प्रो रसिया या प्रो यूएस नहीं हो रहा है, ये भी देखने को मिल रहा है india की वजह से। खैर, इस पर सब पर आपकी क्या राय है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। brics summit से जो भी डिक्लेरेशन निकल करके आता है, जो कजान डिक्लेरेशन मैंने आपको बताया, जो भी निकल करके आता है वो मैं आपको जरूर अपडेट दूंगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अगर आप आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं तो अर्जुन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। अर्जुन बैच में कंप्लीट आपकी तैयारी कराई जा रही है। इसके अलावा करंट अफेयर और स्टैटिक जीके के लिए संकल्प बैच आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें करंट अफेयर का स्पेशल पूरा अच्छे तरीके से तैयार कराया जा रहा है लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। ये दोनों ही बैच आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन mjt ऐप पर। तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के mjt ऐप डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो और उसके बाद फिर बैच को परचेज करो। ठीक है, थैंक यू सो मच। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।